Diabetes patient का एक काफ़ी कॉमन क्वेश्चन होता है कि उनके ब्लड शुगर लेवल्स के क्या गोल्स होने चाहिए, क्योंकि जब तक हमें गोल्स नहीं मालूम तब तक हम diabetes को प्रॉपरली मैनेज नहीं कर पाएंगे। तो diabetes में ट्रीटमेंट गोल्स होते हैं। सबसे पहला पैरामीटर होता है ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन, जिसे पॉपुलरली हम कहते हैं Hba1c, जो पिछले तीन महीने का एवरेज शुगर को रिप्रेजेंट करता है। ये डे टू डे बेसिस पे एकदम से फ्लक्चुएट नहीं होता। तो नॉर्मल Hba1c level होना चाहिए लेस देन 5.7 परसेंटेज, और अगर ये 5.7 से लेके 6.4 तक है तो इसे हम प्री diabetes बोलते हैं, and more than equal to 6.5 is diabetes. तो हम diabetes पेशेंट में इस Hba1c का लेवल रखते हैं लेस देन 7%। और कितना फ्रीक्वेंसी पे ये चेक कराना है, ये आपको चेक कराना है once in every three months, जिससे कि आपका पिछले तीन महीनों का जो स्टेटस है वो पता चल जाता है। हाँ, अगर कोई एल्डरली पीपल है जिसको कि बहुत लो शुगर होने का रिस्क है, और लो शुगर पे आप हमारा पुराना वीडियो भी देख सकते हैं कि why low sugar is so dangerous. तो एल्डरली में हम इसका टारगेट 8% या उससे नीचे भी रख सकते हैं। और कई बार होता है कि टाइप वन diabetes के बच्चे जो होते हैं इनिशियल ईयर्स में, वहाँ पर भी हम ये टारगेट थोड़ा सा बढ़ा के ले सकते हैं 8 और 8.5, क्योंकि उसमें भी हमें लो शुगर्स बिल्कुल भी नहीं होने देना है because of the brain effect. Coming to कि घर पे जो मॉनिटरिंग होती है वो होती है होम मॉनिटरिंग वाले एक ग्लूकोमीटर से, जो कि फिंगर्स के ब्लड ग्लूकोज को, इसे हम कहते हैं कैपिलरी ब्लड ग्लूकोज लेवल, इससे चेक करते हैं। तो जो हम एज अ डॉक्टर एडवाइस करते हैं पेशेंट को, वो बताते हैं कि आप अपना खाने से पहले का शुगर्स चेक करिए और खाने के दो घंटे बाद वाला शुगर्स चेक करिए। तो खाने से पहले, खाने से पहले पाँच या दस मिनट पहले हम शुगर लेवल्स चेक कर सकते हैं, और वो टारगेट होना चाहिए 80 से लेके 130 के बीच में, कोई भी मील हो, चाहे ब्रेकफास्ट है, लंच है या डिनर है। और मील्स के दो घंटे बाद वाला शुगर, अब क्वेश्चन आता है कि दो घंटे कब से काउंट करना है, from the starting of the meal या फिनिश ऑफ द मील। तो यहाँ पर आपको कैलकुलेट करना है from the first bite of your meals, उससे आपको दो घंटे बाद शुगर्स चेक करने हैं, और टारगेट होना चाहिए लेस देन 180 खाना खाने के बाद वाला। और जब आप एक डायरी बनाते हैं तो उसमें अपनी रीडिंग्स लिखते हैं, तो आप एक ग्रॉस रीडिंग्स का एवरेज देख लीजिए कि 70 से लेके 180 के बीच में कितनी रीडिंग्स हैं आपकी। अगर More than 70 percent of the times, यानी कि 10 में से 7 रीडिंग आपकी 70 से 180 के बीच की रेंज आ रही है, तो इसका मतलब है कि आप अपने diabetes के गोल्स को अचीव कर पा रहे हैं और आपका diabetes की जो कॉम्प्लिकेशन होती है उसका रिस्क काफ़ी कम रहेगा। आजकल तो कंटिन्यूस ग्लूकोज मॉनिटरिंग वाले पैच भी आ गए हैं जो 15 दिन का ग्लूकोज को मॉनिटर करते हैं और उससे भी हम Hba1c को कैलकुलेट कर लेते हैं, तो हमें फिर थ्री मंथ्स तक वेट नहीं करना पड़ता, उस पैच के रीडिंग्स के अकॉर्डिंगली Hba1c हम देख सकते हैं। तो ये हैं targets of glucose control in diabetes. तो अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। Thank you.